हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? आज हम आपके लिए लेकर आए हैं गर्मियों के लिए एक बड़ा ही टेस्टी सा dessert with lots of fruit. तो सबसे पहले आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Sunita Sharma पे। और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे सब्सक्राइब का रेड कलर का बटन होगा, वो दबाएँ और बेल आइकन दबाएँ। तो इस रेसिपी के लिए सबसे पहले हमने एक बनाना लिया है और इस बनाना को हम पील कर लेंगे और इसको हम छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। ये देखिए, अब हो सके तो फ्रेश बनाना ही लीजिएगा। अगर बनाना कहीं से राइप हो या थोड़ा सा गला हो तो वो पार्ट मत लीजिएगा, क्योंकि इसमें वो टेस्टी नहीं लगेगा। आप उसको किसी और चीज़ में यूज़ कर सकते हैं, स्मूदी वगैरह या केक बनाने में, पर यहाँ पे आप फ्रेश बनाना ही यूज़ कीजिएगा, अच्छा रहेगा। तो ये देखिए, हम बनाना को ऐसे राउंड राउंड काट लेंगे। आप चाहें तो इसे स्क्वायर थोड़े छोटे और पीस कर सकते हैं, पर इतना भी सही रहेगा। अब हम इसको साइड रखेंगे। और यहाँ पे हमने लिया है एक apple, और अब हम apple को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। हमें ज़्यादा छोटा भी नहीं काटना है, बाइट साइज़ काटेंगे हम अपने एप्पल्स को। और बस इसका बीज निकाल दीजिएगा ध्यान से, कहीं आप ये बीज भी साथ में ही काट दें। ये देखिए, साइज़ हमें इतना ही रखना है, ज़्यादा छोटा नहीं करेंगे हम एप्पल्स का। ये देखिए, बस हमारे apple कट गए हैं। हमने यहाँ पे एक apple काटा है, आप ज़्यादा भी काट सकते हो। अब हम लेंगे एक ऑरेंज। ऑरेंज हो सके तो आप थोड़ा मीठे वाला लीजिएगा, खट्टे वाला ना लें। बस हम इस हम apple को अब इस सॉरी ऑरेंज को हमें क्लीन कर लेना है। <laughs> गलती से apple निकल गया मुँह से। तो अभी हम ऑरेंज को अच्छे से क्लीन करेंगे और ये सारे रेशे हटा देंगे इसके, क्योंकि फिर रेशे आते हैं तो अच्छा नहीं लगेगा। ये देखिए, ऑलमोस्ट हमने सारे मोटे-मोटे रेशे हटा दिए हैं। ये देखिए, अब आप चाहो तो इसको ऐसे छोटे-छोटे टुकड़ों में भी काट सकते हैं, वरना पूरी पूरी एक एक आप फाड़ी रख सकते हैं अपने उसमें, कोई दिक्कत नहीं है। हमने यहाँ पे पूरा पूरा यूज़ किया है। छोटे छोटे पीस भी अच्छे लगते हैं। और अब हम अपने अंगूर लेंगे और उनको भी बीच में से दो हिस्से कर लेंगे। अगर आप हमारा वीडियो आपको ये पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और नीचे सब्सक्राइब का बटन है वो दबा के बेल आइकन भी ज़रूर दबाइएगा। बस, और यहाँ पे हमने स्ट्रॉबेरीज़ ली हैं। ये थोड़ी ये फ्रोज़न स्ट्रॉबेरीज़ थी। आजकल फ्रेश स्ट्रॉबेरीज़ भी आराम से मिल जाती हैं, तो आप फ्रेश स्ट्रॉबेरीज़ भी यूज़ कर सकते हैं और फ्रोज़न भी कर सकते हैं, टोटली आपकी मर्ज़ी है। और ऐसे अब हम स्ट्रॉबेरीज़ को भी छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। ये देखिए, बस, अब हमें चाहिए, अब हमने यहाँ पे थोड़ा सा पोमोग्रेनेट लिया, यानी अनार के दाने। और आप चाहें और भी fruits ले सकते हैं, वो आपके ऊपर है टोटली। और चलिए अब हम बनाएँगे इसकी क्रीम। यहाँ पे हमने अमूल की फ्रेश क्रीम यूज़ करी है। यूजली ये रेसिपी whipped cream से बनती है, पर आज हम आपको फ्रेश क्रीम से बना के दिखाएँगे क्योंकि अक्सर लोगों के पास होती नहीं है तो उन वो बना नहीं पाते हैं रेसिपी। तो देखिए अमूल फ्रेश क्रीम आप कहीं से भी ले सकते हो, किसी भी दुकान से, और उसे बस थोड़ी देर डीप freezer में रख दीजिएगा। उससे क्या होगा, ये थोड़ी सी जम जाएगी और थोड़ी गाढ़ी फॉर्म में हो जाएगी और फिर हम इसे ढक्कन से नहीं निकाल पाएँगे। इसे यूज़ करने से पहले इसके ऊपर लिखा होता है कि शेक करके यूज़ करें, पर यहाँ हमें इसे शेक बिल्कुल नहीं करना है। हम इसे एज it is लेंगे और इसके हम सारी साइड्स खोल देंगे, क्योंकि अभी हमारी क्रीम थोड़ी गाढ़ी है तो ये ढक्कन से जो इस पर बना हुआ है वहाँ से आराम से नहीं निकल पाएगी। ये देखिए मुझे थोड़ी मुश्किल हो रही थी इसे खोलने में, पर आसानी से खुल जाता है ये। देखिए अब इसकी हमने चारों साइड से ऐसे ओपन कर दी है और इसे अब हम ऐसे दबा देंगे। इससे क्या होगा, ये क्रीम हमारी आसानी से निकल जाएगी। इस क्रीम में ना थोड़ा सा पानी होता है जो हमें नहीं चाहिए होगा यहाँ पे, तो हमें सिर्फ क्रीम क्रीम चाहिए, पानी नहीं चाहिए इसमें से। तो हम ध्यान से सिर्फ क्रीम क्रीम निकालेंगे। ये देखिए इसे फ्रिज थोड़े डीप फ्रीज करने से ये थोड़ी गाढ़ी हो गई है। ये देखिए अब हम इसे क्रीम निकाल रहे हैं। आप ऐसे भी निकाल सकते हैं, पर ऐसे देखो मैंने एक चीज़ नोटिस किया, थोड़ा थोड़ा पानी भी साथ आ रहा है इसके, तो इसलिए हम क्या करेंगे अभी इसको थोड़ा जितना हो सके पानी कम से निकालेंगे और जब पानी आना शुरू होगा तो हम इसको अब ऐसे काट लेंगे। ये देखिए अब इसमें दिख रहा है आपको नीचे कितना सारा पानी है जो अलग हो चुका है, तो इसे हम अलग से निकाल के रख देंगे। आप इसे वैसे पानी की ज़रूरत नहीं है, आप इस पानी को फेंक भी सकते हैं, वरना किसी कटोरी में निकाल के रख लें। ये देखिए इसी वजह से हमारी रेसिपी ये ख़राब होती है कई लोगों की। तो ये पानी हमें बिल्कुल यूज़ नहीं करना है इसमें, सिर्फ हमें जो ये गाढ़ा गाढ़ा क्रीम है यही लेना है। अब ये बाकी बचा हुआ क्रीम हम इसमें से निकाल लेंगे चम्मच की सहायता से। ये देखिए हमने सारा क्रीम निकाल लिया है और अब इसे हमें व्हिप करना है। जो हमारा बाज़ार से whipped cream आता है उसमें शुगर ऑलरेडी होता है तो हमें ज़रूरत नहीं होता, पर इसमें हमें शुगर डालना पड़ेगा क्योंकि इसमें ये मीठा नहीं है। तो हमने इसमें ढाई चम्मच शुगर डाला है। शुगर हम ज़्यादा नहीं डालेंगे, हमें इसे ज़्यादा नहीं, बिल्कुल हल्का सा मीठा करना है क्योंकि हमारे fruits का फिर टेस्ट रह जाएगा और fruits भी मीठे होते हैं। तो ये देखिए अब इसे हम व्हिप करेंगे। अगर आपके पास व्हिपिंग मशीन है तो आप उसको दो से तीन मिनट में आपका रेडी हो जाएगा, वरना अगर आप हाथ से कर रहे हैं तो पाँच से छः मिनट लगेगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। इसे हमें ज़्यादा देर नहीं करना है क्योंकि हमें इसे जब जितना हम केक के लिए करते हैं ना उससे थोड़ा कम करना है, क्योंकि केक वाला ज़्यादा टाइट हो जाता है और यहाँ हमें इतना टाइट नहीं चाहिए, हमें ऐसा चाहिए जो हमारे fruits में अच्छे से मिक्स हो। ये देखिए बस ऐसे लगना गिरना नहीं चाहिए एक बारी बनने के बाद। इसमें अब हम अपने सारे fruits डाल देंगे।
fruits में आप अपने काले वाले अंगूर भी डाल सकते हैं, अगर आपके पास रास्पबेरी है वो भी डाल सकते हैं, ब्लैकबेरी भी डाल सकते हैं। तो फ्रूट बिल्कुल आपकी टोटली मर्ज़ी है, आलू बुखारा वगैरह आप डाल सकते हैं, बस थोड़े जूसी फ्रूट डालेंगे तो अच्छा टेस्ट आएगा। ये देखिए ऊपर से हमने अनार के दाने डाल दिए हैं अपने। बस अब ये हमारा बन के रेडी हो गया है। बस हमें अब देखो इसे हम इसे जो हमारा विस्कर था उस पर अक्सर क्रीम रह जाती तो हमें वो फेंकनी नहीं है, बस हम इसे थोड़ा सा ऐसे करेंगे तो क्रीम अपने आप निकल जाएगी। और ये तरीका भी है चेक करने का कि क्रीम आपकी ढंग से रेडी हुई है नहीं। अगर क्रीम ऐसे निकल के गिर रही है तो मतलब क्रीम रेडी है। अभी देखिए अब इसे हम मिक्स कर देंगे। अभी आप लोग सोचेंगे अरे ये तो बहुत गाढ़ा है, नहीं, अभी क्या होगा थोड़ा थोड़ा जैसे हम मिक्स करेंगे ना तो fruits भी अपना थोड़ा पानी छोड़ेंगे, उससे थोड़ा लाइट हो जाएगा अपना क्रीम। ये देखिए बस ये हमारा बन के रेडी हो गया है fruit cream without whipping cream. हमने जो हमारे को आसानी से फ्रेश क्रीम मिलता है हमने उससे बना के रेडी किया है। और खा के देखिएगा बिल्कुल बहुत टेस्टी बनता है ये और हेल्दी भी है। अक्सर हम तो ice cream से ज़्यादा हमें ये अच्छा लगता है। घर पे बनाइए, साफ़ सुथरा कितना बस बन के रेडी हो गया, कितना अच्छा है। अगर आप चाहें तो ऊपर से फ्रेश फ्रूट थोड़े से और डाल सकते हैं। ये देखिए हमारा फ्रूट whipped cream बन के बिल्कुल रेडी हो गया है। बस इसे इंजॉय कीजिए गर्मियों में, ice cream छोड़ के ये खाइए, घर पे बनाइए, क्योंकि इसमें fruits भी हैं, क्रीम भी है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलना और नीचे बेल आइकन का बटन दबाना।